प्रिजेंटली हमारे भारत में कई तरह की जो है फुट टेक अप्लिकेशन है जिसमें आपका जुमैटो, सोईगी, उबर एड्स अलग अलग कमपनी जे लेकिन ये सारी जो कमपनी ये सब प्राइविट प्लेयर है एक धमाकादार इंट्री हुआ है ONDC का बट ये सवाल है कि ONDC आखिर है क्या कई लोग कह रहे है कि ये प्राइविट कमपनी है कई लोग कहना है कि एक सरकारी कमपनी है अगर माल लीजिए ये एक सरकारी कमपनी निकली और सरकार जब प्राइविट प्लेयर से जब कॉम्पेटिशन करेगी तो इसका इंपक्ट क्या होगा आइए सब सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि ONDC होता क्या है ONDC जिसका पूरा नाम open network digital commerce है बट सवाल यह है दोस्तों आखिर ONDC क्या कर रहे हैं और अखिर जो है private player जो मैटोस होईगी और अधर जो भी platform है उस पर क्या effect इसका होगा तो सबसे पहला point हम लोग कुछ examples समझते हैं कि ONDC एक्ष्वल में क्या करेगी कई सारे लोग बोल ला है कि ONDC जो है कि application है तो यह आप मीद खतम कर दीजिए ONDC क्या है एक तरह का platform है जो right now government of India जो है launch की है जैसा कि दोस्तों यह जो ONDC platform है यह September 2022 में launch हुआ था लेकिन पिछले कुछ एक हफता से यह काफी जो है न्यूस पर काफी trending में अब हम लोग समझते हैं एक example कि थूरू कि ONDC पर आप कैसे order दे सकते हैं जैसे माल लीजिए मेरा एक restaurant है और उस restaurant का नाम अधनान restaurant करके है ऐसे आपकी भी एरिया में कई सारी छोड़े छोड़े रेस्टोरेंट रहेगी यह मिठाई का शौप रहेगा तो हम लोग अभी नॉर्मल क्या करते हैं कि जो भी चीज हम लोग खाना है बिर्यानी मिठाई यह कुछ भी खाना है तो हम लोग उसको order दे देते हैं त तो इसी process को खतम करने के लिए थोड़ा बहुत भारस सरकार ने साल 2022 में ONDC platform को launch किया आज का हमारे चैनल के साथ बने वे रहे हैं हमारे साथ बने वे रहे हमारी टीम आपके लिए और आप हमारे लिए थैंक्यू सो मच जैहें